नमस्कार, government school of Jammu province Facebook page पे आपका स्वागत है। मैं Ashwini Sharma, teacher government UPS Kraini zone Gundna. तो इस वक्त मैं खड़ा हूँ डिस्ट्रिक्ट डोडा के चावनी गांव में। तो आप जैसे कि देख रहे हैं तो मैं एक पेड़ के साथ खड़ा हूँ। तो आज मैं आपको इस पेड़ के बारे में बताना चाहूँगा। तो जो इसका नाम है वो है फिग। तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है फिकस, और इसकी जो फैमिली है वो मोरेशिया, और साथ में जो है किंगडम जो इसकी है प्लेंटिया। तो बात करेंगे हम इसको अपनी लोकल भाषा में फागू बोलते हैं और हिंदी में इसको बोलते हैं अंजीर। तो जो ये पेड़ है, ये इसका जो फल है काफ़ी टेस्टी है खाने में। टेस्ट के साथ साथ में इस पेड़ के अंदर और भी बहुत सारे गुण हैं। इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, विटामिन्स पाया जाता है, मिनरल्स पाए जाते हैं, आयरन पाया जाता है और कैल्शियम पाया जाता है। यदि हम बात करें कैल्शियम की तो थ्री परसेंट कैल्शियम इसके अंदर पाया जाता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं हमारी बॉडी के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी है। तो हमारी बॉडी के अंदर जो है ये बोन्स के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। यदि हम रोज़ाना इसके दो तीन फ्रूट का सुबह इस्तेमाल करें खाली पेट, तो इससे क्या होगा, जो हमारी वीकनेस है, हमारे बोन्स में जो वीकनेस है वो ख़त्म हो जाएगी। रही बात इस पेड़ की, इसके अंदर और भी बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि अस्थमा के जो पेशेंट हैं, यदि वो इसके पत्तों को खाएं, क्योंकि इसके अंदर जो है प्रोटीन पाया जाता है, यदि अस्थमा के पेशेंट इसको खाएं तो उनका अस्थमा की जो बीमारी है वो ख़त्म हो जाएगी। जैसे कि अगर आप अपनी बॉडी में वीकनेस फील करते हैं या जल्दी थक जाते हैं तो आपको क्या करना है, रोज़ सुबह इसको, इसके साथ आलमंड्स, बादाम और साथ में हमारा ये जो फिग का फ्रूट है उसको खाना है, तो आपकी जो बॉडी की वीकनेस है वो ख़त्म हो जाएगी। जैसे कि हम सभी जानते हैं पूरे भारत, पूरे वर्ल्ड में एक बीमारी जो चल रही है डायबिटीज़, तो ये डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए भी काफ़ी लाभदायक है। यदि इसके पत्तों को सुखाकर इसकी चाय पी जाए तो डायबिटीज़ भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये मैंने आपको फिग के पेड़ की कुछ इम्पोर्टेंस बताई, जो कि यह हमारे इन पहाड़ी एरियो में पाया जाता है। तो ये हमारे गांव में भी पाया जाता है। हमारे गांव का नाम चावनी है और ये डिस्ट्रिक्ट डोडा के अंदर आता है। तो इस पेज के माध्यम से मैं आपको फिग की इम्पोर्टेंस बता पाया। धन्यवाद। Ashwini Sharma, teacher, government UPS Kraini, zone Gundna.